सब्सक्राइब गर नोज ताजा खबर तीवी लाई अन्यो बेल आइकन फूचेर ताज ताजा वीडियो पाउनोज सब्सक्राइब पहेले अवर्मा पाच्वेट गुमाव दे पूरागरी कुथियो डेपाल कालागी कप्तान पारस खणकार दिपेंद्र सिंग अईरिले अर्दस्त थक्रिय पारी खेली काचनघण खळकाले संताउन नभ बॉल मां अन्ठाउन नरों बनाओ दा अईरिले तिरपन ना बॉल मां बाउन पाहल को लागी उपकप्तान ग्यानेंद्रा मलले 45 रन, आरेफशेक ले 23 रन बनाए बने, सुभास खकुरेले 22 रन को योगदान करे का थिये, कोल्ट्स का लागी आयान स्री बर्दने ले 2 विकेट लिये का थिये, यह सगी तोस इतर पहिले ब्याटिंग गरे को कोल्ट्स क्रि खकुरे दिये डिये 23 रन मां समेटना नेपाल का लागी सोमपाल का मिले सर्बादिक 3 विकेट लिये का थिये बने , करन केशी रस शागर फुनले समान 2 विकेट लियेका थिये, यह सगी सिर्लंका मै भैको अभ्याप्ड śkele आरर्मी क्रिकेट क्लब लाइ, शर्ट शर्टी रन ले जिते को थियो बने दोसरो खेल मा ब्लू फिल्ड क्रिकेट क्लब लाई 116 रन को विशाल अंतर ले हराएको थियो एस्या कप छनोर खेल मा नेपाल साइत ओमान, सिंगापूर, UAE, हंकंग रम मलेशिया रहे का चन नेपाल ले चनोर को पहिलो खेल मा ओमान संग बदाउ 13 गते खेलने छ एस्या कप छनोर जितने टीम ले एस्या कप मा समय एमा रहे का बारत रग पाकिस्तान जस्ता वलिया टीम हरो संग खेलन पाउने छ तीन अभ्यास रफ प्रसिजन पसी नेपाली टोली सोम बारे सिरिलंका बाट मलेशिया प्रस्तान करने कारेक्रम रहे को च यसरी एस्या कप छनोर को लागी सिरिलंका गईको नेपाली टीम ले तीन ओटै अभ्यास खेल मा जीत हासिल करे को च तपाईलाई नेपाली तीम ले अव्यास केल माशील करे को जीत कस्तो लागेओ अनु किये एसियाली छनूट खेल माँ नेपाली तीम ले उपादी जीत्दे है एसियाकप माँ छनूट हुंच वाह मुदैन कृपया तपाय को विचार कमेंट बॉक्स मा कमेंट गरी दिन होला अनि देश्र दुनिया को रोजशक्र माईलो र ताजा ताजा वीडियो हरुका लागी हामरे यूटूब चैनल सस्क्राइब गरी दिन होला